अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हमने कल ये सबक चाचा नेहरू सबक नंबर पाँच शुरू किया, तो अब हम इसका अगला पार्ट पढ़ते हैं। हमने कल यहाँ तक पढ़ा था, पेज नंबर चौंतीस, थर्टी फोर, लास्ट नीचे की तरफ। यहाँ से वतन लौट कर जवाहरलाल नेहरू ने हाई कोर्ट में वकालत शुरू की। यहाँ से हमें आगे बढ़ना है। आपने कल जो बातें सुनी हैं उनमें आपको एज ऑब्जेक्टिव शॉर्ट आंसर के तौर पे कुछ बातें जहनशीन रखनी हैं, जिनमें नंबर एक ये है कि चाचा नेहरू का मुकम्मल नाम जो है, पूरा नाम जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू। नंबर टू कि उनके आबा व अजदाद यानी उनके बड़े कश्मीर के रहने वाले थे। तीसरे नंबर पे वो हिंदुस्तान, आज़ाद हिंदुस्तान के पहले आज़म थे। उनकी पैदाइश चौदह नवंबर अठारह सौ उनानवे में हुई थी और उत्तर प्रदेश के शहर इलाहाबाद में हुई। और आपके वालिद का नाम मोतीलाल नेहरू और उनकी माँ का नाम स्वरूप रानी। ये बातें आप जहनशीन रखें और आज हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं। वतन लौटकर जवाहरलाल नेहरू ने हाई कोर्ट में वकालत शुरू की। जब उन्होंने कानून की तालीम हासिल की इंग्लिस्तान से, तो उसके बाद उन्होंने कोर्ट में वकालत की, लेकिन उनका दिल वतन की आज़ादी के लिए बेचैन रहता था। यानी उनको वतन की आज़ादी के लिए दिल में ख्वाहिश थी, बेकरार थे कि वतन को किस तरह अंग्रेज़ों से आज़ाद करें, किस तरह हम अपनी ज़िंदगी अपने मन के मुताबिक गुजारें। और उनकी मुलाकात, जब उनकी मुलाकात गांधी जी से हुई, यानी जब वो गांधी जी से मिले, क्योंकि गांधी जी भी हिंदुस्तान की आज़ादी के अजीम रहनुमाओं में से थे, तो उन्होंने जब गांधी जी के साथ मुलाकात की तो गांधी जी के साथ बातें गुफ्तगू करने के बाद वो बहुत मुतासिर हुए। उनको बहुत असर हुआ कि मुल्क को आज़ाद करना कितना ज़रूरी है। और मुल्क आज़ाद कराने की जद्दोजहद में यानी कोशिश में वो गांधी जी का हाथ बटाने लगे, यानी गांधी जी का साथ देने लगे। आप जानते हैं कि हिंदुस्तान की आज़ादी में यहाँ के हर इंसान, चाहे वो मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो, बुद्ध हो, जिस मज़हब का भी हो, उन्होंने मिल के कोशिश की है किस तरह हम अंग्रेज़ों को इस मुल्क से निकालें और और हम आज़ादी के साथ अपने मुल्क को तरक्की दें। इनमें हर एक का मुकम्मल हिस्सा है। कोई एक कौम, कोई एक मज़हब के लोग हम उनको यहाँ उस आज़ादी के तहरीक से बाहर नहीं निकाल सकते, बल्कि हर एक का इसमें हिस्सा है। प्यारे बच्चों, जवाहरलाल नेहरू की शादी कमला कौल से हुई, यानी अब उनकी शादी हुई, उसकी बीवी का नाम कमला कौल था। वो बहुत नाजुक और ख़ूबसूरत थी, यानी वो बहुत ही पतली, नाजुक, कमज़ोर भी कह सकते हैं और ख़ूबसूरत थी। उनके यहाँ एक लड़की पैदा हुई, यानी अब पंडित जवाहरलाल नेहरू को एक बेटी हुई और जिसका नाम इंदिरा प्रियदर्शिनी रखा गया, यानी इसका नाम ये रखा गया इंदिरा प्रिया प्रियदर्शिनी। यही वो लड़की थी जो आगे चलकर इंदिरा गांधी के नाम से मशहूर हुई, यानी यही वो लड़की है जिन्होंने आगे चलकर तालीम हासिल करके हिंदुस्तान की बागडोर संभाली और ये हिंदुस्तान की वज़ीर आज़म बनी, भारत की वज़ीर आज़म बनी। गांधी जी के साथ मिलकर पंडित जी ने आज़ादी की तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने गांधी जी के साथ और दूसरे रहनुमाओं के साथ मिलकर आज़ादी की तहरीक को आगे बढ़ाया और इसमें कोशिश की। इस सिलसिले में उन्हें कई बार जेल जाना पड़ा, यानी जिन्होंने आज़ादी की तहरीक उठाई उनको जेल की हवा भी खानी पड़ी, जेल भी जाना पड़ा, सख्तियाँ भी उठानी पड़ी। जेल में रहकर आपने अपनी आप बीती के अलावा कई किताबें लिखी और जेल में रहते हुए उन्होंने अपनी ऑटो बायोग्राफी जिसको कहा, कहा जाता है, आप बीती के अलावा, यानी अपनी हिस्ट्री के अलावा उन्होंने कुछ किताबें भी जेल में रह के लिखी हैं। और आज़ाद हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म बनने के बाद जवाहरलाल नेहरू ने अवाम की भलाई के बहुत से काम किए। यानी जब पंडित जवाहरलाल नेहरू हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने, वज़ीर आज़म बने, तो उन्होंने अवाम के खातिर, अवाम की बहबूदी के लिए, अवाम को मुश्किलात से निकालने के लिए उन्होंने बहुत से अच्छे काम किए और मुल्क के गरीबों को सहारा, मुल्क के गरीबों के लिए सहारा बने, यानी गुर्बत को दूर करने की कोशिश की और उसके साथ साथ लोगों को तालीम देने के लिए, यानी जहालत दूर करने के लिए मंसूबे प्लान बनाए गए। किसानों, मज़दूरों और पिछड़े हुए तबकों, यानी किसान ज़मींदार जो थे, मज़दूर मज़दूरी करने वाले और पिछड़े जिनकी कोई अहमियत नहीं थी, जो बिल्कुल गरीब ज़िंदगी गुजारते थे, उन तबकों, उन ग्रुपों की हालत को दुरुस्त करने के लिए, सुधारने के लिए उन्होंने बहुत कोशिशें की हैं और उनके दौर में मुल्क ने बहुत तरक्की की। यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू जिस दौर में वज़ीर आज़म बने, जिस दौर में वज़ीर आज़म रहे, तो उन्होंने अपने दौर में लोगों की भलाई के लिए बहुत काम किए और मुल्क को तरक्की के मनाजिल तक पहुंचाया और सारी दुनिया में भारत को इज़्ज़त की नज़र से देखा जाने लगा और उसके बाद पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन होने लगा और दुनिया के जो ममालिक थे वो भारत को इज़्ज़त की नज़र से, एहतराम की नज़र से देखने लगे। तो ये इस तरह एक रहनुमा का काम है कि वो मुल्क को किस रास्ते पे ले जाए, किस तरह मुल्क को तरक्की दे, किस तरह मुल्क में रहने वाले लोगों को सुकून दे। तो ये हर एक का फ़र्ज़ है कि अपने मुल्क के के लिए, अपने मुल्क के लोगों के लिए काम करे ताकि मुल्क तरक्की से हम किनार हो जाए। प्यारे बच्चों, इसका इंशाअल्लाह अगला टॉपिक कल पढ़ेंगे। आज इतना ही। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।